हेलो बच्चों नमस्कार, कैसे हैं आप सभी। मैं आपका दोस्त Pawan Moral एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करता हूं अड्डा परिवार में। उम्मीद करता हूं कि आप सब बहुत अच्छे होंगे, आपकी तैयारी भी निरंतर वे में काफ़ी अच्छी चल रही होगी। बहुत ही ज़बरदस्त आज आपकी ये क्लास होने वाली है मेरे दिल के टुकड़ों। जल्दी से सभी बच्चे जुड़ जाएंगे, एक बार एक बार सभी बच्चे जुड़ जाएंगे। नमस्ते भाई, नमस्ते। अभी अभी एक बच्चे का मैंने सवाल देखा है जिसमें सवाल था कि सर आगरा नगर की स्थापना कब हुई थी। अभी अभी एक बच्ची का सवाल था पूर्वी प्रजापति का, तो उन्होंने पूछा सर आगरा नगर की स्थापना कब हुई थी। तो आगरा नगर की स्थापना मेरे बच्चों 1504 में हुई थी। तबीयत ठीक नहीं है लेकिन आपकी क्लास जरूरी है तबीयत से पहले, ठीक है। अब जल्दी से बच्चों अपने अभी अभी एक बच्ची का सवाल था, चलो भैया तो शुरू करें भाई क्लास को, शुरू करें क्लास को। आज अभी आपको पढ़ाने से पहले बता दूं, मेरी तबीयत थोड़ी सी डाउन है, थोड़ी सी, लेकिन फिर भी कोशिश करेंगे क्लास करने की। मेरे बच्चों इस बात पर ध्यान देंगे, जो आपका एक बच्ची ने सवाल पूछा है कि सर आगरा नगर, तो भाई पूर्वी प्रजापति आपका सवाल का जवाब है कि आगरा नगर को, आगरा नगर को 1504 में, 1504 में सिकंदर लोदी ने बसाया था। आगरा नगर को 1504 में सिकंदर लोदी ने बसाया था। Question very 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 most important है। और हाँ, सिकंदर लोदी ने एक और काम किया था, आप जानते हैं क्या काम था? भूमि नापने के लिए एक पैमाना बनाया था जिसका नाम था गज ए सिकंदरी। आप सभी बच्चों को नमस्कार, सभी बच्चों को राधे राधे, जय हिंद। चलो बच्चे आज मैं आपको कराने वाला हूं, कल वाली क्लास बहुत अच्छी होगी, समझ रहे हो ना। कल वाली क्लास तो मैंने बहुत अच्छी ली थी भाई। एक बात आपको और बता दूं, आज बहुत बच्चों की डिमांड थी कि सर साइंस के 50 क्वेश्चन करवा दो, तो आज मैं पूरी साइंस में से, आज बच्चों पूरी साइंस, पूरी साइंस में से मोस्ट इंपोर्टेंट कितने क्वेश्चन लेके आया हूं बेटा, 60 क्वेश्चन लेके आया हूं। यदि आप में से इन सभी बच्चों ने ये 60 के 60 क्वेश्चन सही कर दिए तो समझ लो आपकी तैयारी सुपर चल रही है, ठीक है भाई साहब। ये किस वंश के थे? तो लोधी वंश के थे। ये भी सुन लीजिएगा कि ये किस वंश के थे, तो ये लोधी वंश के थे। मुझे उम्मीद है कि आज आप सभी बच्चे मेरा साथ देंगे और इन 60 क्वेश्चन को करने के बाद, क्या सभी बच्चे चाहते हैं साइंस करना है नहीं? कितने बच्चे चाहते हैं कि साइंस के साथ साथ हमें ज्योग्राफी के भी क्वेश्चन कंप्लीट करा दिए जाएं? तो आज आपके लिए बहुत बढ़िया।
और एक बात और बता दूं बच्चों, जाने से पहले आपको एक बात और बता दूं कि आपका पेपर है 28 तारीख में, आपका पेपर है 28 फरवरी से स्टार्ट है। आप सभी को बेस्ट ऑफ लक, जिसका एग्जाम 28 फरवरी से शुरू हो, आपको बेस्ट ऑफ लक है। ठीक है मेरे दोस्त, इतना बता देना चाहता हूं आपको कि आपके लिए एक और छोटी सी मैराथन लेके आ रहा हूं आपके लिए एक और, क्योंकि मैंने वही ठाना है जब से आपका पेपर की डेट आई है, ना नहाना है ना खाना है, सिर्फ आपको पढ़ाना है। ठीक है बच्चे, तो आप जरा ध्यान दीजिएगा बचुआ, कल आपको चार बजे से लेके चार फोर पी एम से लेकर टेन पी एम तक, यानी कि छह घंटे, उसमें आशुतोष सर और मैं आपके लिए लेकर आ रहे हैं जीएस की ताबड़तोड़ तैयारी। क्या लेके आ रहे हैं बच्चों? जीएस की ताबड़तोड़ तैयारी। बस आपसे एक बात कहूंगा कि यार क्लास को शेयर वेयर करते रहो बस भैया, इतना आपको काम करना है। अगला देखो भैया, पहला प्रश्न आपके सामने ये रहा, पृथ्वी की धुरी है, पृथ्वी की धुरी कैसी है? क्षैतिज है, ऊर्ध्वाधर है या फिर वक्रीय है, कैसी है आप बताना है भैया। बताओ मेरे दोस्त, आज की क्लास बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है, क्योंकि अपने इन बच्चों के लिए मैंने जान दाव पे लगा रखी है। डॉक्टर बोल रहे नहीं पढ़ाना रे, हमने बोला पढ़ाना है यार, कुछ नहीं होने वाला है। हमने कहा हम पढ़ाएंगे अपने बच्चों को चाहे कुछ भी हो जाए। ठीक है भाई, देखो जरा, पृथ्वी की धुरी कैसी है? क्या वो झुकी हुई है, क्या वो क्षैतिज है, क्या वो ऊर्ध्वाधर है, या फिर वो वक्रीय अवस्था में है? तो आपको बता दें मेरे दोस्तों, पृथ्वी की यदि बात करें तो यहाँ ये सवाल तो होता है कायदे के अनुसार आपका फिजिक्स का, लेकिन अगर इस सवाल पर मैं ध्यान दूं, इस सवाल को अब ज्योग्राफी कैसे बना दूंगा, इस सवाल को अब ज्योग्राफी कैसे बना दूंगा, तो ध्यान दीजिएगा मेरे भाई, पृथ्वी अपने अक्ष पर साढ़े तेईस डिग्री झुकी हुई है। कितनी झुकी हुई है? साढ़े तेईस डिग्री झुकी हुई है। यह सवाल है ज्योग्राफी का। पहली बात, पृथ्वी अपनी धुरी पर कितनी झुकी हुई है? तो मेरे भाई साढ़े तेईस डिग्री झुकी हुई है। कितने अक्ष का कोण बनाती है? जब कोण की बात आएगी तो आप कहोगे कि सर कोण बनाती है साढ़े छियासठ डिग्री का। तो सभी बच्चे लिख लीजिएगा कि पृथ्वी अपनी धुरी पर कितने डिग्री का कोण बनाती है? साढ़े छियासठ का। और ये साढ़े छियासठ लिख रहा है बेटा, सिक्सटी सिक्स, साढ़े छियासठ लिख रहा है। और आपको बता दूं मेरे भाई कितनी डिग्री झुकी हुई है, तो साढ़े तेईस डिग्री झुकी हुई है। दो बातों को आप ध्यान रखना कि हमारी पृथ्वी साढ़े तेईस डिग्री झुकी हुई है तथा साढ़े छियासठ डिग्री का कोण बनाती है। अब इसको थोड़ा सा और डिटेल में कैसे जानेंगे, पृथ्वी दो प्रकार की गति करती है। एक होती है जब अपनी धुरी पर घूमती है, एक चक्कर लगाने में तेईस घंटे छप्पन मिनट चार सेकंड का समय लेती है। ये वो समय है जब पृथ्वी अपनी धुरी पर घूम रही है। इसके कारण क्या होते हैं? दिन और रात। तो आपसे पूछेगा दिन और रात होने का कारण क्या है, तो आप बताओगे दिन और रात होने का कारण है जब पृथ्वी अपनी धुरी पर घूमती है। जब पृथ्वी, जब लिख लो भाई इन सारे प्रश्नों को, जब पृथ्वी अपनी धुरी पर घूमती है, जब पृथ्वी अपनी धुरी पर घूमती है तब दिन और रात होते हैं, और जब पृथ्वी सूर्य के चारों तरफ घूमती है, जब पृथ्वी जब पृथ्वी सूर्य के चारों तरफ घूमती है, सूर्य के चारों तरफ घूमती है, ठीक है भैया। अगला पॉइंट आपके सामने ये रहा मेरे दोस्तों, इतना पॉइंट आपका क्लियर हो गया होगा। जब पृथ्वी सूर्य के चारों तरफ घूमती है तब भैया क्या होते हैं, मौसम परिवर्तन होते हैं, मौसम परिवर्तन होते हैं। देखो फिजिक्स के साथ ज्योग्राफी को अटैच कर दिया। अगला प्रश्न देखेगा, अगला प्रश्न देखो बच्चों, अगला प्रश्न क्या है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन एकमात्र सही है? मतलब चार में से सिर्फ एक सही है और तीन गलत हैं, तो जवाब दो भाई साहब। पृथ्वी दो प्रकार की गति करती है, एक रोटेशन एंड रिवोल्यूशन। जरा जवाब तो दो। परसों जिसका एग्जाम है मुझे आज अपना एडमिट कार्ड सेंड कर देगा भाई, जल्दी जवाब दो, इस प्रश्न का जवाब क्या होगा। देखो मेरे भाई, पौधे अपनी पत्तियों में पौधे अपने पत्तियों में भोजन मंड संग्रहित करते हैं, इकट्ठा कर ही नहीं सकते, पत्तियों के द्वारा भोजन तो बनाते हैं, लेकिन ये गलत है भाई साहब। पौधे अपनी पत्तियों पर प्रकाश पड़े बिना भोजन नहीं बना सकते भाई, जब तक प्रकाश नहीं पड़ेगा तब तक भोजन ही नहीं बना सकते। अगला है मेरे भैया, अगला है पौधे अपनी जड़ों द्वारा मिट्टी से भोजन अवशोषित कर लेते हैं, ये ठीक है भैया, ये ठीक है। अगला क्या है, अगला है मेरे भाई, जरा ध्यान देना इस प्रश्न पर। अगला क्या कह रहा है, आ, अच्छे स्वास्थ्य के लिए निम्नलिखित में से किसकी थोड़ी मात्रा में आवश्यकता है? बताओ, जिसकी हमारे शरीर को ज्यादा मात्रा की आवश्यकता नहीं है। बोलो भैया, अच्छे स्वास्थ्य के लिए निम्नलिखित में से किसकी थोड़ी मात्रा की आवश्यकता होती है? वसा भी चाहिए हमें, प्रोटीन भी चाहिए, कार्बोहाइड्रेट भी चाहिए, वसा भी चाहिए, लेकिन मिनरल्स बहुत कम चाहिए। क्या है भाई साहब, मिनरल्स बहुत कम चाहिए मुझे मेरे भाई, खनिज आपके शरीर के लिए बहुत कम चाहिए। अगला पॉइंट देखो मेरे भाई, अगला है इस्पात संयंत्र की वात्या भट्टी में उत्पादित होने वाला लोहा किस नाम से जाना जाता है? क्या वो ढलवा लोहा होता है, क्या वो पिटवा लोहा होता है, या फिर फौलादी लोहा होता है? ये फौलादी लोहा तो जबरदस्ती रख दिया है, ये फौलादी लोहा तो बहुत जबरदस्त रख दिया है, लेकिन आंसर क्या आ जाएगा इसका? आंसर आ जाएगा मेरे दोस्त, ये आ जाएगा पिग आयरन। क्या आ जाएगा आपका? Pig iron. बहुत बढ़िया जवाब दिया है आप सभी बच्चों ने, वाह वाह मेरे दोस्तों, मिनरल्स। अगला देखिएगा, नैनो तकनीक एक तकनीक है, नैनो तकनीक एक तकनीक है जो किससे संबंधित है, जो किससे संबंधित है? नैनो एक तकनीक, नैनो मतलब छोटी तकनीक है, वो किससे संबंधित है ये आपको बताना है। तो नैनो तकनीक की बात की जा रही है भैया, नैनो तकनीक तकनीक से संबंधित कोई मतलब नहीं है। अंतरिक्ष अनुसंधान को वहां तो अंतरिक्ष अनुसंधान में आपने सुना होगा, देखिए भाई साहब, PSLV and GSLV, polar satellite launch vehicle and geo satellite launch vehicle. देखो मेरे दोस्त, वो किससे संबंधित है? प्रकाश से है ना जी ना, बिल्कुल नहीं। किससे है वो? लघुकरण के छोटे छोटे उद्योग से है। अरे नैनो से तो तुम्हें वैसे भी याद रह गया होगा, नैनो छोटी सी गाड़ी होती है, नैनो क्या होता है? छोटी सी गाड़ी होती है, उससे भी तुम्हें याद हो गया होगा। अगला पॉइंट देखो बचुआ, कंप्यूटर में डिस्क ऑपरेटिंग सिस्टम डीओएस है, क्या है एक, यह क्या होता है मेरे दोस्त जल्दी से बताइएगा मुझे, यह क्या होता है जल्दी से बताओ। प्रोग्राम जो कंप्यूटर के सभी बुनियादी संचला प्रचलनों को नियंत्रित करती है, एक सर्च इंजन होता है, या फिर वायरस को साफ करने वाला सॉफ्टवेयर होता है, या फिर एक यंत्र जिससे इंटरनेट की पहुंच मिलती है। अरे गुरुजी का है मजाक कर रहे हो बचुआ, हैं गुरुजी मजाक कर रहे हो तुसी? नहीं, हम मजाक नहीं कर रहे हैं बचुआ। ये जो कंप्यूटर की चिप होती है, अगर बात मैं करूं कि कंप्यूटर की जो चिप होती है, चिप जो चिप होती है वो किसकी बनी होती है? कंप्यूटर की जो चिप बनी होती है वो किसकी बनी होती है? तो लिख लीजिएगा, कंप्यूटर की चिप सिलिकॉन मिट्टी की बनी होती है। किसकी? सिलिकॉन मिट्टी की बनी होती है। ठीक है, अगला पॉइंट आपके सामने ये रहा मेरे भाई, नदियों, तालाबों और आदि में पाए जाने वाले जलीय को क्या कहा जाता है? क्या कहा जाता है उन्हें आपको यह बताना है। नदियों, तालाबों तथा आदि में पाए जाने वाले जलीय पौधों, हरे पौधों को क्या कहा जाता है? बहुत जबरदस्त सवाल है, बहुत जबरदस्त सवाल है। इस सवाल को अगर मैं देखूं मेरे दोस्तों, अगर मैं इस सवाल को देखूं, आओ भैया जल्दी जल्दी यार, शेयर नहीं किया आज आप लोगों ने, आज आपने शेयर नहीं किया भाई कहीं भी, आज आपने शेयर नहीं किया, मैं ही शेयर कर देता हूं भाई, तुम तो करोगे नहीं। सभी भाइयों को बता दूं जो बेचारे बाट में बैठे हैं कि पवन सर आएंगे, आएंगे भाई जाएंगे, कहां चले गए तुम लोग?
चलो हमने शेयर कर दिया, कुछ बच्चों आएंगे तो आ जाएंगे बच्चे। देखिए उन्हें क्या कहा जाए, नदियों, तालाब तथा आदि में, जैसे आपने देखा ना कोई तालाब देखा हो, जैसे गांव में झोड़ बगल बोल देते हैं, तो उसमें झोड़ में क्या है मेरे दोस्तों, वहां हरी हरी आपको देखा होगा, हरे हरे छोटे छोटे पौधे होते हैं, उन्हें शैवाल कहा जाता है। क्या कहते हैं? शैवाल। और शैवाल भाई साहब आप ध्यान रखेंगे, जो फाइकोलॉजी होता है ना, फाइकोलॉजी, फाइकोलॉजी में हम लोग शैवालों का अध्ययन करते हैं। यदि बात आती है मिट्टी का अध्ययन क्या कहलाता है, तो मिट्टी का अध्ययन पेडोलॉजी कहलाता है। की कहंदो भाई? पेडोलॉजी कहलाता है, तुम जानते होंगे कि क्या कहंदा भाई, पेडोलॉजी। अगला प्रश्न की है, देखो जरा, अगला प्रश्न कहता है मृग तृष्णा बढ़ने का कारण क्या है। अब इस प्रश्न पर थोड़ा सा ध्यान दें, इस प्रश्न पर थोड़ा सा ध्यान दें भाई। अगर आप लोग पढ़ लिए ना सही से तो दुनिया की कोई ताकत आपको रोक नहीं सकती, ठीक है। और ये हम आपको बता सकते हैं, जिस दिन से आपके पेपर की डाइट आई है, आप हमारी हालत भी देख सकते हो, हमने सब कुछ छोड़ा हुआ है, नहाना धोना सब कुछ करना है। अरे यार तुम्हारी पढ़ाई पहले है, बात खत्म हो गई। इस समय एक टीचर का कर्तव्य ये है कि अपने फर्ज को निभाए, फर्ज निभाया जा रहा है। अब आपकी ड्यूटी है कि आप भी अपना फर्ज निभाएं, बस सेलेक्ट होकर वहां से वापस लौटें। दरअसल में क्या है, उसने पूछा है मृग तृष्णा का कारण क्या है, तो वो होता है पूर्ण आंतरिक परावर्तन। अब बच्चों इसका सबसे बड़ा मैं उदाहरण देता हूं। जब आप कई बार गर्मियों के दिनों में बाइक पर, रोड पर बाइक चला के लेके जाते हो तो होता क्या है मेरे दोस्तों, जब आप रोड पर बाइक चला के ले जाते हो तो ऐसा लगता है आपको जैसे कहीं पानी भर रहा हो, जैसे सड़क पर क्या भर रहा हो, पानी भर रहा हो। लेकिन आप थोड़ा सा और आगे जाते हो तो आपको ऐसा लग रहा है पानी भर रहा हो, तो वो किसका कारण होता है? प्रकाश के पूर्ण आंतरिक परावर्तन का उदाहरण होता है। जब आप, होता क्या है, पेट के अंदर की बीमारी जानने के लिए एंडोस्कोपी कराई जाती है। क्या कराई जाती है? एंडोस्कोपी कराई जाती है। क्या कराई जाती है भैया? एंडोस्कोपी कराई जाती है। और ये एंडोस्कोपी भी प्रकाश के पूर्ण आंतरिक परावर्तन का ही उदाहरण है। किसका उदाहरण है? एंडोस्कोपी भी प्रकाश के पूर्ण आंतरिक परावर्तन का उदाहरण है। अगला प्रश्न देखो भाई साहब, अगला प्रश्न देखिएगा। अगला प्रश्न क्या कहता है देखो, प्रकाश विद्युतीकरण प्रभाव किसने खोजा था? प्रकाश विद्युतीकरण प्रभाव किसने खोजा था? जल्दी बताओ, इस प्रश्न का जवाब क्या आएगा? आपको बताना है मेरे भाई, जो आपका प्रकाश, जो आपका प्रकाश विद्युतीय प्रभाव है वो किसने खोजा था? जरा इस प्रश्न का जवाब है जी किसी के पास? इस प्रश्न का जवाब है किसी के पास? तो प्रकाश विद्युतीकरण प्रभाव किसने खोजा था? तो ये खोजा था अल्बर्ट आइंस्टीन ने। क्या आप भूल गए? आइंस्टीन का फॉर्मूला हुआ करता था कौन सा? E बराबर एम सी स्क्वायर। क्या है भैया, इसका एक फॉर्मूला हुआ करता था।
अरे पुष्पेंद्र, इन बातों पे ध्यान मत दे, सिर्फ पढ़ाई पे ध्यान दे। ऐसी छोटी छोटी बात पकड़ेंगे जो नहीं पकड़ने वाली है। अरे कोई आदमी बिना नहाए रह सकता है क्या यार? खामो खा की बात कर रहे हो भाई साहब। इनका फॉर्मूला आपको याद होगा, ई बराबर एम सी स्क्वायर। क्या होगा बच्चे? ई बराबर ई बराबर एम सी स्क्वायर। क्या है मेरे दोस्त? ई बराबर एम सी स्क्वायर। अगला प्रश्न फिर देखो, अगला प्रश्न क्या कहता है वो देखिएगा, ध्वनि की तीक्ष्णता किस पर निर्धारित करती है? ध्वनि की तीक सॉरी ध्वनि की तीक्ष्णता किस पर निर्धारित करती है? तब आप सभी का जो जवाब आ जाएगा वो क्या आ जाएगा बेटा, आपको बता दूं। अच्छा, मेल का रिप्लाई भाई हम लोग देख नहीं पाए हों, ऐसा हो सकता है, देख लेंगे आज तो रिप्लाई भी आपको कर देंगे। देखिएगा जल्दी, आंसर आयाम है, आवर्ती है, दिशा है या फिर गति है, जल्दी जल्दी जवाब दो, इन बातों पे ध्यान मत दिया करो। ऑफ कोर्स भाई साहब, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। अगला देखिएगा, अगला है डेसिबल किसकी इकाई है? अरे इससे भी आसान सवाल आपको और क्या मिलेगा, डेसिबल किसकी इकाई है? यार ये भी कोई पढ़ाने वाली बात है गुरुजी, कैस कैस सवाल तुम पढ़ा रहे हो। ग्यारहवें पर पहुंचे हो, अभी तो साठ सवाल करने हैं यार। बताओ जल्दी से इस प्रश्न का जवाब क्या होगा। अगर तुम लोग कम रहोगे तो हम क्यों पढ़ाएंगे फिर। ध्वनि किसकी इकाई है? तो भाई साहब ये होती है डेसिबल। ध्वनि डेसिबल किसकी इकाई है? ये होती है जी ध्वनि तीव्रता की। क्या होती है? ध्वनि तीव्रता की होती है। बड़ा जबरदस्त सवाल लेके आया हूं आपके लिए। हमारे रक्त में हीमोग्लोबिन का कार्य क्या होता है? हमारे शरीर के अंदर हीमोग्लोबिन का कार्य क्या होता है जरा बताएं। एक एक पॉइंट, एक एक प्रश्न आपके लिए रामबाण जैसे हैं, एक एक प्रश्न आपके लिए रामबाण जैसे हैं मेरे भैया। देखिए हमारे शरीर के अंदर जो हीमोग्लोबिन का कार्य है वो बैक्टीरिया को मारना होता है? बिल्कुल नहीं होता। यहां बैक्टीरिया का कोई मतलब नहीं है, यहां पर बैक्टीरिया का कोई मतलब नहीं होता। दूसरा, बीमारी के विरुद्ध लड़ना, ना जी ना गुरुजी, ये भी काम नहीं करता होगा। अगला पॉइंट क्या है? ऑक्सीजन का संवहन, ये मैं मान सकता हूं, ये मैं मान सकता हूं, जबकि हमारे शरीर के अंदर ऑक्सीजन का जो आदान प्रदान किया जाता है वो आरबीसी के द्वारा किया जाता है। किसके द्वारा? आरबीसी के द्वारा। मैं आपको पहले ही बता चुका हूं, आरबीसी की जो लाइफ सर्कल होती है वो आपकी लगभग लगभग 120 दिन होती है। कितने होते हैं भाई साहब? 120 दिन होती है। आप इतनी बात तो समझ गए होंगे, आप इतनी बात तो अब समझ गए होंगे कि आपको क्लियर भी हो गया होगा। दूसरी बात क्या है, हीमोग्लोबिन के कारण ही मनुष्य का रक्त का रंग कैसा होता है? लाल होता है। कैसा होता है बच्चे? लाल होता है। इसका पीएच मान कितना होता है?
अगला क्वेश्चन देखो भाई साहब, बोलो दोस्त, बोलिएगा जल्दी फटाफट। आपको बताना है द्रव की छोटी बूंदें गोलाकार क्यों होती हैं। अरे भैया गोलाकार बूंदें होने का कारण क्या है? ये तीन सवाल यहां से पूछे जाते हैं। एक तो ये कि वर्षा की बूंदें गोल क्यों होती हैं, पहला सवाल तो ये आता। हाँ बिल्कुल सही, बिल्कुल सही है मेरे दोस्तों, 7.4 होता है, बिल्कुल सही आपने बताया। ऐसे याद कर लिया करो, जैसे नींबू 10 के 2 या 4, मोटे ले लो तो 2 और छोटे ले लो तो 4, नींबू 10 के 2 या 4। तो भाई बहुत सारी ट्रिक है जो मैंने बना रखी है, आप चिंता मत करो। नींबू 10 के कितने हो गए, तो ये नींबू 10 रुपए मत करना, नींबू का पीएच मान है, ठीक है। अरे मोटे मोटे लोगे तो 2 आएंगे, छोटे छोटे लोगे, वैसे समझ रहे होगे तो मैं, बहुत बढ़िया, तो छोटे छोटे 4 और पतले पतले मोटे मोटे 2, तो ये नींबू का पीएच मान हो जाएगा। और मनुष्य के रक्त का कितना होता है, वो 7.4 होता है। मोह लग रहा, तुम समझ गए होगे इस बात को। अब अगला प्रश्न पर देखिए भाई, आ, ये क्या होता है, द्रव की बूंदे। अच्छा एक बात मैं और बताना चाहूंगा यहां पर, हाँ वो लगा पीछे, हाँ
अरे मैं आपको बता दे रहा हूं, मैं इसलिए एंट्री किया कि अभी जब ये क्लास पाँच बजे खत्म होगी तो पाँच बजे रूस यूक्रेन विवाद के ऊपर पंद्रह मिनट की मैं एक छोटी लाइव वीडियो करने वाला हूं, क्योंकि हो सकता है वो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से जरूरी हो। तो जब सर पाँच बजे ये क्लास खत्म करेंगे तो आप पंद्रह मिनट, क्योंकि मैं काफ़ी वीडियोस देख चुका यूट्यूब पे इधर उधर, तो मुझे लगा कि यार ये चीज़ें तो पंद्रह मिनट में बताई जा सकती हैं, एक दो क्वेश्चन बन सकते हैं। तो प्लीज़ आप लोग पंद्रह मिनट के लिए रूस यूक्रेन विवाद के ऊपर जो मैं क्लास लेने जा रहा हूं, प्लीज आइएगा। Thank you so much sir. ठीक है, वो सात बजे आते कीजिए।
Okay sir जी। अरे बचवा एक आज बहुत ज्यादा इंफॉर्मेशन जरूरी देनी है, मुझे याद दिलवा देना बाद में। वैसे हम तुम्हें याद दिलवा देना चाहते हैं कि आज करंट अफेयर्स की मैराथन भी है आपके पेपर के लिए, ठीक है। आप आ जाओ जरा इस प्रश्न की तरफ, हम तीन चार बातें और बता देते हैं आपको। कई बार ऐसा होता है, मान लो यही हमारी क्लास में से एक दो बच्चा ऐसा किसी रिश्तेदारी में गया, जैसे मान लो शिवानी है, निशी शुक्ला है, हम इनके घर भैया हुआ क्या दावत में चले गए, वंदना है जैसे, जब इनके घर पार्टी में चले गए तो भैया इन्होंने सोचा लो आज भैया आए गरम गरम रोटी बनाते हैं। हमने गरम गरम रोटी भाई साहब पांच की जगह छह छह खा ली। कितनी खा ली? पांच छह सात रोटी खा गए जो मेरे साथ में गए थे। इसका मतलब गर्म खाना अधिक स्वादिष्ट लगता है। क्यों? पहला सवाल तो ये, अगर ठंडा खाना होता तो हो सकता है ये दो रोटी खा लेते हम, लेकिन गर्म में छह खा रहे हो, ठंडे में दो खा रहे हो, ऐसा क्यों? ये सब होता है आपका आ, किसके कारण होता है भाई साहब? ये होता है आपके पृष्ठ तनाव के कारण। किसके कारण होता है? पृष्ठ तनाव के कारण होता है। लेकिन यहां क्या है, द्रव की छोटी बूंदें गोलाकार होती हैं। क्यों द्रव की छोटी बूंदें गोलाकार होती हैं? क्यों? पहला, पृथ्वी बूंदों के सभी कणों को समान रूप में आकर्षित करती है, ऐसा तो नहीं है, ऐसा तो बिल्कुल भी नहीं है।
ये तो गलत है भाई साहब। अगला देखिए, दिए गए आयतन के लिए गोले का सतही क्षेत्रफल अधिकतम होता है, ये भी गलत है। गोलाकार के लिए भाई फिर तो यही सही है, चौथा ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। चौथा ऑप्शन, भाई एक बच्चा पापा का लाडला कुछ कमेंट्स कर रहा है, मैं एक बार देख लूं यार जरा क्या लिखा है इस बच्चे ने। पापा का लाडला भी ठीक है, कल से आज अच्छा चल रहे हैं। ओके चलो दोस्त जरा ध्यान दिया जाए, इस प्रश्न की तरफ थोड़ा सा आया जाए। प्राथमिक रंग कौन कौन से होते हैं, प्राथमिक रंग कौन कौन से होते हैं? भाई मुझे ना लगता इस प्रश्न का जवाब अब आप गलत दो, मुझे नहीं लगता कि इस प्रश्न का जवाब आप गलत दोगे। प्राथमिक रंग कौन कौन से होते हैं, what is the primary colours, सबको पता होगा कि प्राइमरी कलर कौन से होते हैं, कौन सा कलर में कौन सा कलर डाल के कौन सा कलर बनाया जाता है। ठीक है भैया, चलो तो इसके बाद मैं आपको बता दूं, लाल, हरा और नीला, ये जो कलर होते हैं ना, ये आपके प्राइमरी कलर होते हैं। कैसे कलर होते हैं? प्राइमरी कलर होते हैं। मुझे उम्मीद है कि आप इस बात को अच्छे से समझ गए होंगे। अगला पॉइंट फिर ये आ गया, बोलो भैया। अगला पॉइंट आपके सामने फिर ये आ गया, आ, फेरोमैग्नेटिक पदार्थ है वो क्या है? जो फेरोमैग्नेटिक है वो क्या है मेरे दोस्त? फेरोमैग्नेटिक के बारे में मैं आपको बता दूं, चुंबक से विकर्षित होते हैं, ना जी ना, बिल्कुल नहीं होते। चुंबक से प्रभावहीन होते हैं, बिल्कुल नहीं होते। चुंबक से आकर्षित होते हैं, ये बात मैं मान सकता हूं। ये भाई साहब ना तो चुंबक से अलग हटते हैं, लेकिन चुंबक को अपनी तरफ आकर्षित जरूर करते हैं। तो ये तो झूठ बोल रहा था साहब साहब। ठीक है, अगला क्वेश्चन पर ध्यान दो। आ, हटाओ भाई हटाओ, थोड़ा सा सवाल है। अगला सवाल है, शब्द क्लोनिंग किससे संबंधित है? जो आपका क्लोनिंग शब्द है, बोलो भैया, शब्द क्लोनिंग का संबंध किससे है? अरे क्लोनिंग भी तो बताओ भाई मेरे मेरे भाई, क्लोनिंग बताइए किससे संबंधित है? तो क्लोनिंग आप कहेंगे आपने नहीं सुना, क्लोन बना देना। जैसे आपने देखा एक बार शक्तिमान जब आप प्लीज पढ़ रहे थे, तो मैं बता दूं मेरे दोस्तों, जब आपने देखा होगा डॉक्टर जैकाल ने दूसरा शक्तिमान बना दिया था। अरे पुष्पंदर पढ़ाई तो रहा हूं, बेवकूफ है क्या? यहाँ तुम्हारे लिए मेहनत की जा रही है, गुरुजी पढ़ाओ, और क्या यहाँ खेल चल रहा है क्या कुछ? हद होती है बेवकूफ बनेगी भाई। वो किससे संबंधित है? ये आपका जेनेटिक्स से संबंधित है। और आप ये भी जानते हैं द फादर ऑफ जेनेटिक्स किसको कहा जाता है? ग्रेगर जॉन मेंडल को कहा जाता है, ग्रेगर जॉन मेंडल को कहा जाता है। आपको यह भी बता दूं कि ग्रेगर जॉन मेंडल ने सारी खोजें मटर के ऊपर की थी। किसके ऊपर की थी? मटर के ऊपर की थी। आपको तो जानकारी होगी कि ग्रेगर जॉन मेंडल ने सारी खोज किसके ऊपर की थी। तो आपको बता दूं ग्रेगर जॉन मेंडल ने सारी खोज किसके ऊपर की थी बच्चे? अनुवांशिकता के ऊपर की थी। बात क्लियर चल रही है ना यहां तक? चलिए अगला प्रश्न देखो भाई साहब, अगला क्या है? ब्लैक होल अंतरिक्ष में एक पिंड है जो किसी प्रकार के विकिरण को बाहर नहीं आने देता, यह किसका गुण है? यह कौन सा गुण है? बहुत छोटे आकार का, बहुत बड़े आकार का, बहुत अल्प घनत्व है भाई साहब, बहुत उच्च घनत्व है। ये क्या है? ये बहुत उच्च घनत्व है, इसीलिए वो कोई कण बाहर नहीं आने देता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखो मेरे भाई, अगला प्रश्न देखिएगा मेरे भैया, तुम्हारे लिए कोई कितनी मेहनत कर रहा, बस तुम्हें बोलने से मतलब होता है। What is clone? Clone के बारे में मैं बता दूं मेरे दोस्तों, आपने देखा होगा जब एक व्यक्ति के जैसा दूसरा व्यक्ति बनाया जा सकता हो, मतलब जैसे आप हो बिल्कुल आपके जैसा ही हूबहू दूसरा व्यक्ति यदि बनाया जा सकता है तो वो क्लोन कहलाता है। ठीक है, अगला इसका आंसर देखिएगा मेरे भाई, बाजार में बेचा जाने वाला सोना, बाजार में बेचे जाने वाला सोना मेरे भाई अट्ठारह कैरेट सोना होता है, बिल्कुल होता है। बयासी भाग सोना, अट्ठारह भाग अन्य धातु है, बिल्कुल गलत है भैया। अट्ठारह भाग सोना ना, बिल्कुल गलत। अट्ठारह भाग सोना होता है और छह भाग भाई साहब क्या होता है, और अट्ठारह भाग पिछहत्तर परसेंट भी होता है, ये भी आपको पता होगा। बहुत बढ़िया, दिल के टुकड़ों, तुम वास्तव में ही मेरे दिल के टुकड़े हैं। लेकिन आज मैं आपको बता दूं, समझ रहे हो ना, साइंस के बेहतरीन क्वेश्चन करा के जाऊंगा, चाहे क्वेश्चन आधे घंटे की जगह और एक घंटा लग जाए। लेकिन यार एक नाराजगी है आपसे, आप मेरी नाराजगी वैसे कहते ही समझ भी गए होंगे कि मैं किस बात को लेकर नाराज हूं कि मुझे देखने वाले यहां पर बच्चे एक हजार हैं, मुझे देखने वालों की संख्या एक हजार है, लेकिन लाइक करने वालों की संख्या सिर्फ और सिर्फ कितनी है भैया? लाइक करने वालों की संख्या कितनी है अब आप देख सकते हो क्या? एक तरफ एक बच्चे मुझे एक हजार पचास बच्चे देख रहे हैं, लाइक करने वाले पांच सौ हैं। क्यों भैया ये पांच सौ पचास बच्चे क्या दुश्मनी माने बैठे हैं भैया? अब मैं जब ही आगे चलूंगा जब आपको पूरा का पूरा बच्चा मुझे लाइक कर देगा। उससे पहले नया क्वेश्चन कंप्यूटर महाशय ने मना कर दिया है। कंप्यूटर महाशय ये कह रहे हैं कि पहले लाइक होगा तभी आपके लिए नया क्वेश्चन आएगा, चाहे भगने वाले भग सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन आपको सर इतना पानी क्यों पीते हो भाई, ये बात बताने की नहीं है, बिना पानी के हमारा इंजन नहीं चलेगा। अगर लाइक कर दिए होते तो बराबर बराबर हो जाता। अभी एक तरफ छह सात सौ है, एक तरफ आपका एक हजार है, बराबर करो। अगला प्रश्न तभी आएगा जब सभी लोग बराबर कर देंगे। मर्जी आपकी है, क्वेश्चन करना चाहें कर सकते हैं, वरना क्लास यहीं रोक सकते हैं। भाई पुष्पंदर को बहुत जल्दी है पढ़ने की, कहाँ था आज से पहले पुष्पंदर? पढ़ लेता भाई, पढ़ा क्यों नहीं था हमने कि मना करी, रोज पढ़ाते हैं हम तो। अब देखो एक हजार सत्ताईस और आठ सौ हो गए, दो सौ बच्चे और बच्चे हैं जिसने लाइक नहीं किया, बस जल्दी करो, सभी बच्चे कर देंगे तो मैं आगे चलूंगा, वरना तो यही लास्ट हो जाएगा। अब आप देख लो, आज मैं जिद्दी हूं थोड़ा सा। अगर आपके लिए हम लोग काम कर रहे हैं तो सिर्फ बच्चे एक उम्मीद पर कि ये बच्चे भी हमें सपोर्ट करेंगे। आपसे एक लाइक के लिए कहा जाता है, आपसे एक शेयर के लिए कहा जा सकता है, कोई पैसे के लिए नहीं कहा जाता आपसे। आपको पूरी तरीके से मेहनत करते हैं आपके लिए, जी जान लगा देते हैं आपके लिए, ताकि आप सेलेक्ट हो जाएं, हमारा भी नाम हो। लेकिन यार ये सुनने के लिए थोड़ी ना गुरुजी मैं तो लाइक ना करूंगा, मेरा तो हाथ दुख जूगा। अरे भाई कर दे दोस्त, सबने लाइक नहीं किया है। एक तरफ 850, एक तरफ 1050 है, 250 बच्चे अभी बचे हैं। 1000 लाइक करोगे तभी आगे चलेगी गाड़ी। मेरी गाड़ी आगे तब चलेगी जब 1000 लाइक पूरा हो जाएगा। अगर आप जिद्दी हो तो मैं भी जिद्दी हूं, क्लास बेशक बंद हो जाए लेकिन 1000 लाइक मुझे भी चाहिए पहले। आज जिद की बात है बच्चों, आपको अपने गुरु की इज्जत रखनी है। आपके सामने मात्र पचास नब्बे बच्चों की जरूरत है, ये बराबर होना चाहिए। लगाकर आग सीने में हमने वो शौक पाले हैं, और अगर कोई पूछे तो कह देना कि हम उस Pawan Moral के दीवाने हैं जो हमारा दीवाना है। तो हम थोड़ा दीवाना है बचुआ। जल्दी से एक बार 50 बच्चे और लाइक कर दो, पूरे 1000 हो जाएंगे और फिर मैं अपनी पढ़ाई पर आ जाऊंगा। ठीक है, बस बहुत जल्दी एकदम हम 1000 बच्चे लाइक तक पहुंचने वाले हैं। मैं व्हाट्सएप नंबर दे दूंगा आज आपको अपना, जिस पर आप अपना एडमिट कार्ड भेज सकते हैं। अभी क्लास के बाद ही देके जाऊंगा। जल्दी बच्चे जल्दी, अभी पचास चालीस बच्चों की जरूरत है, जिसने लाइक नहीं किया अभी 40 बच्चे और बचे हैं। देख लो बच्चों, अगर तुम जिद्दी हो तो जिद्दी हम भी हैं। हमने तुम्हारे लिए आज तक तुमसे नहीं कहा कि तुम्हें लाइक करना, लेकिन आज कह रहा हूं क्योंकि आज लास्ट दिन है। आज लास्ट दिन है बच्चों। तुम्हारे लिए मैंने पूरे 3 महीने दबा के मेहनत की है। उस 3 महीने की मेहनत को आज तुमसे मांगा है कि यार लाइक कर दो। ठीक है, आज कहिए बस, मैंने बात में तो कहता भी नहीं, बहुत कम रियरी केस में कहता हूं, करो मत करो तुम्हारी मर्जी होती है यार, ये बात कभी नहीं कहता हूं, लेकिन आज कह रहा हूं यारो, क्या इतना तो अधिकार मेरा भी बनता है कि अपनी बहनों और भाइयों से मैं कुछ कह सकूं। ठीक है, अगला क्वेश्चन भाई साहब, ओहो लव you भैया। अगला प्रश्न देखिएगा, इंसुलिन हार्मोन क्या है? इंसुलिन हार्मोन क्या है मेरे दोस्तों, इस प्रश्न का जवाब दो। इंसुलिन हार्मोन क्या है? इंसुलिन हार्मोन क्या है ये आपको बताना होगा मेरे भाई। यहां से 3 से 4 सवाल पूछे जाते हैं। क्या? अरे इंग्लिश वाले बच्चों तुम्हें बताऊं जरा, देखो अब आपको दिख रहा होगा भाई, अब साइट सबको दिख रही है, हिंदी इंग्लिश दोनों क्लियर दिख रहा है? चलो अब दोनों को क्लियर दिख रहा है तो आप बताएंगे इंसुलिन हार्मोन क्या है। तो हम आपको बता दें मेरे दोस्तों, इंसुलिन जो हार्मोन है ये आपका मेरे दोस्त ये पेप्टाइड हार्मोन है। क्या है ये? आपका पेप्टाइड हार्मोन है। ये कहां से निकलता है? ये अग्नाशय से निकलता है, ये ध्यान रखिएगा। ये कहां से निकलता है बचवा? ये अग्नाशय से निकलता है। अगर इसकी कमी हो जाए तो शुगर हो सकती है, डायबिटीज हो सकती है, मधुमेह हो सकती है। बीमारी एक ही है, कभी तुम सोचो अलग अलग नाम बता रहे हैं, तो शुगर हो गया, मधुमेह हो गया, डायबिटीज हो गया, ये सब इसी के कारण होता है। तो तुम जानते हो भाई कहां से निकलता है? अग्नाशय से निकलता है। अब ये जो निकलता है आपका इंसुलिन हार्मोन, इसकी खोज कौन किए हैं? तो खोज वाले का भी नाम लिख लेंगे आप, चाचा वेस्ट और बेंटिंग थे। कौन थे भाई साहब? वेस्ट एंड बेंटिंग थे। कौन थे भाई मेरे? वेस्ट एंड बेंटिंग थे। क्लियर है सबका? 1100 बच्चे देख रहे हैं, अगर एक बच्चा भी ये कहते कि समझ में ना आया ना तो पढ़ाना छोड़ देंगे अभी यहीं से। ठीक है, अगला प्रश्न देखिएगा। अगला प्रश्न क्या कहता है? लो जी छोटा कर देता हूं, बड़ा दिख रहा तो के, ये तो अपने हाथ की बात है भैया। अगला देखिएगा, अगला पॉइंट है मेरे दोस्त, क्या पूछ रहा है? मानव शरीर के किस अंग में लसिका कोशिकाओं का निर्माण होता है? ओ,
हेलो दोस्तों, कैसे हो? मैं उसके लिए माफी चाहूंगा कि मैंने अर्थमेटिक करा दिया था, लेकिन मैंने उसमें नंबर सिस्टम ही लिया था। लेकिन आज साढ़े नौ बजे पूरा एडवांस लेके आ रहा हूं, एडवांस मैथ्स। जी हाँ, उसके अंदर कोई भी अर्थमेटिक का एक भी चैप्टर नहीं होगा। सबसे पहले कराऊंगा मैं एल्जेब्रा, उसके बाद कराऊंगा ट्रिग्नोमेट्री, उसके बाद कराऊंगा नंबर सिस्टम। या हम ऐसे ले सकते हैं एल्जेब्रा, नंबर सिस्टम, ट्रिग्नोमेट्री। तो तीन चैप्टर आज आपके क्लियर करा दूंगा साढ़े नौ बजे से। जो भी मेरे दोस्त चाहते हैं कि आज एडवांस एग्जाम से पहले क्या आपको मेरे भैया आपको दस नंबर पक्के करने हैं, जी हाँ, ये मैं गारंटी दे सकता हूं। साढ़े नौ से बारह या साढ़े बारह बजे तक की क्लास लूंगा, लंबी क्लास ज्यादा नहीं लूंगा, लेकिन मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चंस होंगे उस सभी के अंदर, जो कि आपके एल्जेब्रा, नंबर सिस्टम, ट्रिग्नोमेट्री, बार बार कह रहा हूं। तो आज जुड़ना ना भूलें भैया साढ़े नौ बजे से, और सात बजे से तो क्लास लेंगे लेंगे आसो सर, और उसके बाद सवा नौ से सर लेंगे, तो मैं साढ़े नौ बजे से मैं क्लास लूंगा, ठीक है मेरे भाई। तो आज आपके लिए ओनली एडवांस मैथ्स, वो भी तीन chapter. All the best, thanks.
बोलो बच्चों, मानव शरीर के किस अंग में लसिका कोशिकाएं होती हैं? तो भैया वो आपकी वृद्धि अस्थियां होती हैं। कौन सी होती हैं? वृद्धि अस्थियां होती हैं। कई बार मैं आपको पढ़ा चुका हूं, बहुत ज्यादा जरूरी सवाल है, बहुत बढ़िया। ये संख्या पंद्रह सौ तक पहुंच जानी चाहिए। अगले देखिएगा कौन सा गिरा, ये तो बड़ा आसान है, हास्य गैस। लो जी भैया लाफिंग गैस पूछ लिया उसने, लाफिंग गैस कौन सी होती है? तो इसे बताएंगे जरा कि भाई लाफिंग गैस कौन सी होती है। ये तो बच्चा बच्चा जानता है सर जी, हास्य गैस कौन सी होती है? तुम सोच रहे हो हमें नहीं पता, हमें सारी जानकारी, हमें जानकारी तो बता दे भाई, अगर तुम्हें जानकारी है तो बता दे। हास्य गैस कौन सी होती है तो हम तुम्हें बता दे मेरे भाई। हास्य गैस के बारे में तो आप जानते होंगे। हास्य भाई गुरुजी सब जानते हैं यार, तो बच्चे तुम भी जानते हो क्या? हाँ जी जानते हैं भाई। अब तो हिंदी इंग्लिश वालों को दिख रहा है ना, अब तो क्लियर है हिंदी इंग्लिश वालों को। अरे भैया ये तो नाइट्रस ऑक्साइड है। कौन सी है? नाइट्रस ऑक्साइड गैस है, नाइट्रस ऑक्साइड गैस है। अगला चलो, अगला चलो मेरे भाई, पढ़िए जरा आराम से। जल की स्थायी कठोरता का कारण क्या है? जल की स्थायी कठोरता का कारण क्या है? मेरे बच्चों जल्दी इस प्रश्न का जवाब दो कि जल की स्थायी कठोरता का कारण क्या है। बोलो भैया, जल की स्थायी कठोरता का कारण क्या है? कैल्शियम कार्बोनेट ना जी बिल्कुल नहीं होता है, बिल्कुल भी नहीं होता है। आपका कैल्शियम तथा मैग्नीशियम के क्लोराइड और तथा सल्फेट ये होता है। बहुत बढ़िया मेरे भाई। अगला प्रश्न देखो, अगला प्रश्न को फिर छोटा कर लीजिएगा, अगले पोर्शन को फिर छोटा कर लीजिएगा। सबसे अरे हटा यार, हटा मेरे दोस्त, कैसा सवाल पूछ रहा है। देखो जरा एक बार, न्यूजीलैंड में पाया जाने वाला उड्डयनहीन पक्षी है। न्यूजीलैंड में पाया जाने वाला आपका उड्डयनहीन पक्षी कौन सा होता है? तो क्या वो शतुरमुर्ग होता है? नहीं जी होता गुरुजी। आपका अल्बेस्ट्रास होता है? ना होता गुरुजी। तो फिर कौन सा होंदा भाई? वो कीवी होंदा है। की होंदा है भाई? आपका कीवी होंदा है। तो तुसी समझ रहे होंगे समझ रहे हो ना? तो तुम समझ रहे होंगे भाई। अगले प्रश्न में जाकिए की कहता अगला प्रश्न। अगला प्रश्न देखिए, जीवन चक्र की दृष्टि से पौधे का सबसे महत्वपूर्ण अंग कौन सा होता है? पौधे का सबसे महत्वपूर्ण अंग कौन सा होता है? बोलो भैया। जीवन चक्र की दृष्टि से पौधे का सबसे महत्वपूर्ण अंग कौन सा होता है? क्या बच्चे आप मुझे बता सकते हैं इस प्रश्न का जवाब क्या आएगा कि पौधे के जीवन चक्र की दृष्टि से सबसे महत्वपूर्ण अंग क्या होता है? पत्ती, जड़, तना या फिर पुष्प, कौन सा होता है बच्चे? इस प्रश्न का जवाब कोई भी बच्चा बताए मेरे दोस्त, मैं आपका वेट कर रहा हूं। कौन बच्चा इस प्रश्न का जवाब बताएगा? भैया जी आपके लिए छोड़ रहा हूं इस प्रश्न को, आपके लिए छोड़ रहा हूं इस प्रश्न को, मुझे कमेंट्स करके बता देना। अगला प्रश्न देखिएगा, अगला प्रश्न वो क्या कह रहा है, अगला प्रश्न क्या कह रहा है मेरे भैया? एस्पिरिन क्या है? एस्पिरिन क्या है मेरे दोस्त बताओ, एस्पिरिन क्या होता है? आराम से पहले स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। एस्पिरिन क्या है? एस्पिरिन क्या होती है? क्या प्रतिजैविक होता है? क्या समान होता है? इनमें से कोई नहीं होता, या फिर एंटीपोरियोटिक होता है, एंटीपेरियोटिक होता है। बिल्कुल सही जवाब है। अगले पर आइएगा भाई साहब, अगला पॉइंट क्या है मेरे बाबू? अगला पॉइंट क्या है जरा जानो तो सही। अगला पॉइंट है तो है क्या? अगला पॉइंट है तो है क्या? रेडियोधर्मी पदार्थ उत्सर्जित करते हैं, अल्फा किरणें भी करते हैं, बिल्कुल सही बात है भाई। कौन सी किरणें करते हैं? अल्फा किरणें करते हैं सर, बिल्कुल करते हैं। गामा किरणें करते हैं सर, बिल्कुल करते हैं। भैया जी बीटा करने करते हैं, बिल्कुल करते हैं। फिर तो इस किसान का जवाब क्या आ जाएगा? एक कह रहा बेवकूफ ये क्लास रिकॉर्डेड है, शर्म नहीं आती कहते हुए आपको, शर्म नहीं आती? तुम्हारे लिए कोई बंदा मेहनत कर रहा, तुम्हें क्लास रिकॉर्डेड लग रही है। वाह रे वाह मेरे दोस्तों, वाह क्या बात है। अगला देखिएगा, अगला है मेरे दोस्त, अगला है आपके सामने, जरा देखिए। मैंने पूछा है डॉल्फिन वर्गीकृत किए जाते हैं, डॉल्फिन वर्गीकृत किए जाते हैं किसमें? मत्स्य में, सरीसृपों में, यानी कि बच्चों किसमें किए जाते हैं ये बताना आपको, उभयचर में या फिर स्तनी में। तो वो किसमें किए जाते हैं? स्तनी में किए जाते हैं। उभयचर वो होते हैं जो जल और थल दोनों में रह सकते हो, जो जल और थल दोनों में रह सकते हो। भाई पचास क्वेश्चन करने, बीस क्वेश्चन और रह गए, अब थोड़ा जल्दी भी चल लो, अब थोड़ा सा जल्दी भी चल लो। चलो दोस्तों अगला प्रश्न क्या कहता है, अगला प्रश्न देख लीजिएगा मेरे भाई। कहने का मतलब क्या है? कहने का मतलब आपके सामने हम सब हैं, जब हम बकरी या भेड़ का मांस खाते हैं तो क्या कहलाते हैं? जब हम बकरी या भेड़ का मांस खाते हैं क्या कहलाते हैं? कितना बेवकूफ सवाल आ गया है, हमें सिर्फ आपको बता के आगे निकल जाना है कि हम कहलाते हैं आपके सेकेंडरी कंज्यूमर। हम क्या कहलाते हैं भाई साहब? सेकेंडरी कंज्यूमर, द्वितीय उपभोक्ता कहलाते हैं। मैं इस स्पीकर पर ज्यादा चर्चा नहीं करूंगा। अगला प्रश्न देखिए भाई साहब, अगला प्रश्न आपके सामने क्या आ गया है, अगला प्रश्न आपके सामने क्या आ गया है बताओ जरा। आपको बताना निम्नलिखित में से समय का मात्रक नहीं है, निम्नलिखित में से कौन सा समय का मात्रक नहीं है?
बेटा मुझे तो ये सवाल गलत लग रहा है यार, कायदे के अनुसार मुझे तो ये सवाल में थोड़ा सा कहीं ना कहीं डाउट लग रहा है यार, मुझे तो ये प्रश्न में थोड़ा सा डाउट लग रहा है। वैसे आंसर प्रकाश वर्ष आना चाहिए, मैं इसका आंसर सी दे रहा हूं, लेकिन फिर भी मुझे कहीं ना कहीं इसमें डाउट लग रहा है, आप देख लीजिएगा एक बार। चलो अगला प्रश्न देखिएगा, अति सूक्ष्म मापन के लिए कौन सा उपकरण प्रयोग किया जाता है? अति सूक्ष्म उसके लिए भाई साहब क्या प्रयोग किया जाता है? जो अति सूक्ष्म होते हैं उनको मापने के लिए किस चीज का प्रयोग किया जाता है? वर्नियर कैपलर का, और आपका ओसिलोयोस का, या सेक्सटेंट का, या फिर स्लाइड रेल का? तो भाई ए का प्रयोग किया जाता है। अगला देखिएगा, अगला क्या कहता है, अगला पॉइंट क्या कहता है भाई साहब, अगला पॉइंट क्या कहता है? देखो दोस्त, जब किसी पिंड की गति को दुगनी की जाती है तो उसका घनत्व दुगना हो जाता है, तो उसका संवेग दुगना हो जाता है, तो भाई साहब उसकी गतिज दूर दुगनी हो जाती है, या फिर उसकी क्षतिज ऊर्जा दुगनी हो जाती है। क्या आएगा इस प्रश्न का जवाब? तो भैया जी उसका संवेग दुगना हो जाता है, उसका क्या हो जाता है? संवेग दुगना हो जाता है। अगला प्रश्न फिर देखिएगा भाई साहब, अगला प्रश्न फिर देखिएगा क्या कहता है, बताओ रे जरा बचवा, इस प्रश्न का जवाब क्या हो जाएगा? बताओ जरा इस प्रश्न का जवाब क्या हो जाएगा? बोलो भाई साहब। कार के स्टीयरिंग में शामिल होता है, कौन कौन शामिल होता है? एक एकल बल्ब होता है, एक एकल बल्ब होता है ना जी, बिल्कुल भी नहीं होता है। जल्दी चलो मेरे भाई, क्या होता है फिर भाई मेरे? तो ये आपका बलों का एक युग्म है जो विपरीत विपरीत दिशाओं में उसी रेखा में कार्य करता है। अब जैसे आप गाड़ी के अंदर बैठ के हेडिंग को जिधर मोड़ना चाहो उधर मोड़ देते हो, है ना, ऐसे तो करते हो, या अपने आप मुड़ता हो, ऐसा तो कभी ना होता होगा ना, तो तुसी जानते हो इस प्रश्न तो। अगला चलेगा, पिंड का भार शून्य नहीं होगा, पिंड का भार शून्य नहीं होगा, पिंड का भार स्वर्ण, आपका पिंड का भार शून्य कहां पर नहीं होता भाई? कहां पर नहीं होता यार? पृथ्वी के केंद्र पर तो हो जाता है, अंतरिक्ष पर भी शून्य हो जाता है। हाँ, स्वतंत्र ये रहा आपका, किसी घर्षणहीन सतह पर, किसी घर्षणहीन पर सतह पर इसका वो जीरो हो जाता है। अगला देखिए, अगला है निम्नलिखित में से कौन सा बल की प्रकृति बताता है? निम्नलिखित में से कौन सा बल की प्रकृति बताता है, ये आपको बताना होगा। तो मेरे दोस्तों वो बताते हैं, न्यूटन ने कुल मिलाकर तीन नियम दिए थे, न्यूटन ने कुल मिलाकर तीन नियम दिए थे, जिसमें से भाई साहब आपके सामने लिखा है न्यूटन का प्रथम नियम, न्यूटन का द्वितीय नियम, इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। न्यूटन का द्वितीय नियम इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखो बचवा, अड़तीसवां प्रश्न क्या कहता है? किसी पदार्थ का वह जहां उसका संपूर्ण भार प्रभावी होता है वो क्या कहलाता है? वो क्या कहलाता है? बताओ भाई साहब, आपको बताना है किसी पदार्थ का वह बताओ मेरे भाई, अब दिक्कत नहीं होगी। अब आपको बताना है किसी पदार्थ का वह जहां उसका संपूर्ण भाग प्रभावी होता है, तो भैया जी तो बच्चा बच्चा बता देगा सर वो उसका गुरुत्व केंद्र होता है। क्या होता है? वो उसका गुरुत्व केंद्र होता है। तो तुसी पक्का पक्का इस प्रश्न को जानते होगे भाई। अगला प्रश्न मेरे दोस्त जल्दी देखिएगा क्या कहता है, अगला प्रश्न क्या कह रहा है, जरा पढ़ो भैया हिंदी इंग्लिश वाले बच्चों, आराम से छोटा कर दिया है, थोड़ा सा बड्डा कर दो लो यार। देखो, एक ठोस द्रव को पूर्णतः डुबाया जाता है तो भार कम प्रतीत होता है। वस्तु को ऊर्ध्व बल निम्नलिखित में से किस पर निर्भर करता है? बोलो भैया, बोलो भाई, इस प्रश्न का जवाब क्या आएगा? तो ये आ जाएगा आपका ठोस वस्तु का घनत्व। क्या आ जाएगा मेरे दोस्त? ठोस वस्तु का घनत्व। चालीसवां देखिएगा, अगला आ जाएगा मेरे दोस्त, ठंडे देशों की यदि मैं बात करूं, किसकी बात करूं यदि मैं, बोलो भैया अब इस प्रश्न का जवाब दिया जाए जो आपके सामने लिख रहा है। जब ठंडे देशों में कार रेडिएटरों में पाए के साथ में एथिलीन ग्लाइकोन मिलाया जाता है तो वह सहायता करता है। किसमें सहायता करता है भाई साहब, ये बताना है आपने, किसमें सहायता करता है। बहुत बढ़िया मेरे भाई, कौन बच्चा है जरा देख लो एक मिनट, गलत आंसर है प्रथम रूल। अरे भाई सेकंड रूल है अखिलेश, एक बार चेक कर, अखिलेश कुमार आर्यन सेकंड रूल है। तो ये आपका कौन सा होता है भाई साहब? ये हिमांक के अवनयन में साथ देता है। ठीक है बचवा, अगले प्रश्न पर ध्यान दीजिएगा। अगला प्रश्न क्या कह रहा है मेरे दोस्त, पहले से छोटा करो थोड़ा सा क्योंकि प्रश्न दिख नहीं रहा था। अब इस प्रश्न का जवाब दो, अब इस प्रश्न का जवाब दिया जाए, अब इस प्रश्न का जवाब दिया जाए, समझ रहे हो ना आप मेरे भाई? अब इस प्रश्न का जवाब देना है आपको। बताओ भैया, इस प्रश्न का जवाब दो, क्या होगा जो हम आपसे पूछ रहे हैं, बड़ी देर से तुम्हारे सामने खड़ा हूं। प्रज्वलन ऊष्मा, विशिष्ट ऊष्मा या फिर ऊष्माधारिता या फिर ऊष्मीय मान, क्या होगा? तो भाई साहब ये हो जाएगा आपका ऊष्मीय मान। अगला प्रश्न आपके सामने ये रहा मेरे भाई, अगला प्रश्न ये रहा आपके सामने, जरा ध्यान दो बचवा, जरा ध्यान दीजिएगा। आपसे पूछ रहा मोटर वाहनों में पीछे का दृश्य देखने के लिए कौन से दर्पण लगाए जाते हैं, आपको इस प्रश्न का जवाब देना है।
बताओ भाई साहब, कौन से लेंस लगे होते हैं? तब आप बताओगे सर यहां पर उत्तल लेंस लगे होते हैं। कौन से लेंस लगे होते हैं? यहां पर उत्तल लेंस लगे होते हैं। ये सवाल कई बार पेपर में पूछा जा चुका है, कई बार पेपर में आ चुका है ये सवाल। अब आप ही बताओ यार, अगर ऐसा सवाल पेपर में आ गया तो फिर उससे ये कहोगे सर जी हमारी दिक्कत होगी। अगला पॉइंट देखिएगा, अगला पॉइंट देखो बचुआ, अगला पॉइंट क्या है मेरे दोस्तों, अगला पॉइंट क्या है जरा पढ़ो तो सही। वह सबसे छोटा कण जिसमें उस तत्व की सभी गुण विद्यमान होते हैं, भाई साहब यह होता है आपका परमाणु कण। यह कौन सा कण होता है आपका? यह होता है आपका परमाणु कण। क्या होता है? परमाणु कण। अगला देख लो भाई साहब, अगला पॉइंट देख लीजिएगा मेरे दोस्तों। अगला पॉइंट क्या कहता है, देखिए आधुनिक आवर्त सारणी किनके नियम पर आधारित है? आधुनिक आवर्त सारणी किसके नियम पर आधारित है? ये प्रश्न मैं आपको नहीं बताऊंगा, ये आपने खुद पढ़ना होगा भाई। जिसका बर्थडे है उसको हैप्पी बर्थडे हम बोलते हैं, और वो अपने जीवन में, एक बच्चे का नाम है भटकती आत्मा, वो कह रहा जी मुझे तो सारे क्वेश्चन आते हैं। भाई तू रेस्ट कर, फिर रेस्ट करो। बोलो भैया जल्दी से इस प्रश्न का जवाब क्या आएगा, आपको बतानी है, आराम से इस प्रश्न का जवाब बताइएगा। मैंने एक प्रश्न आपके लिए छोड़ा है और ये कहा है कि ये आपको बताना होगा, ये कहा है ये आपको बताना होगा, चाहे आप कुछ भी समझिएगा, ठीक है। मान लो ये हमें नहीं आता, हमने तुम्हारे लिए छोड़ा है, तुम्हें बताना है बस इस प्रश्न का जवाब। अब तुम देख लो क्या करना है। अगला प्रश्न फिर आपके सामने ये आ गया, अगला प्रश्न फिर आपके सामने आ गया, हाइड्रोजन के रेडियोधर्मी समस्थानिक को क्या कहते हैं? समस्थानिक को क्या कहते हैं बच्चों? तो जल्दी बताइएगा, समस्थानिक को क्या कहते हैं? ड्यूटीरियम, प्रोटियम, रेडियम या ट्रिटियम, क्या कहा जाता है? तो लिख लो आंख बंद करके, उसे ट्रिटियम कहते हैं, ठीक है दोस्त। अगला प्रश्न आपके सामने ये रहा, अगला प्रश्न आपके सामने ये रहा, मानव शरीर में जल लगभग कितने परसेंट पाया जाता है? मानव शरीर में लगभग कितने परसेंट जल पाया जाता है? तो क्या 10% पाया जाता? बिल्कुल गलत है यार ये तो, इसको तो आंख बंद करके लगा दो, 10% नहीं पाया जाता। मानव शरीर के अंदर कम से कम जो जल पाया जाता है वो 80% पाया जाता है। कितने परसेंट पाया जाता है? 80%। और हाँ सुन लो बच्चों, मैं आपसे कह के जा रहा हूं, आपके लिए कितना सेफ स्कोर रहना चाहिए, आपके लिए सेफ स्कोर क्या रहना चाहिए, ये सब बताने के लिए मैं आपको आ रहा हूं, बताने के लिए यूट्यूब पर नौ बजकर दस मिनट पर, कहां पर, या कोशिश करूंगा नौ बजे ही, कोशिश करूंगा नौ बजे ही वो वीडियो शुरू हो जाए। हमें कितने नंबर चाहिए सेलेक्ट होने के लिए, ये बात बताने के लिए मैं आपको आ रहा हूं। कहां पर? एसएससी अड्डा पर। किस टाइम? रात्रि नौ बजे। और सुनो, आपकी तैयारी में और चार चांद लगाने के लिए, आपकी तैयारी में और चांद लगाने के लिए कल, कल यानी कि कल चार बजे, कल फोर पीएम से लेकर और टेन पीएम तक एक आपकी मैराथन क्लास होगी। क्या होगी? एक आपकी मैराथन क्लास होगी। अगर आप तैयार हैं तो एक बार थम्स अप कर दीजिएगा कि हम सब तैयार हैं। एक बार सभी बच्चे थम्स अप कर देंगे, ये भाई साहब हम सब तैयार हैं। ये वैसे सत्तर परसेंट ये ऑप्शन मुझे गलत लग रहे हैं कुछ, अगर मैं कायदे के अनुसार देखूं तो ये ऑप्शन मुझे लगभग लगभग श्योर नहीं लग रहा है। मुझे लग रहा है कि थोड़ा सा इसमें कहीं ना कहीं कंफ्यूजन है, क्योंकि वो लगभग लगभग पैंसठ परसेंट के प्लस पाया जाता है, लेकिन यार ये कहना बिल्कुल असंभव है कि अस्सी परसेंट ही पाया जाता है। ठीक है, तो कोई बात नहीं बच्चे, लगभग में तो अस्सी परसेंट हम कह ही सकते हैं जब ऑप्शन ना हो, जब ऑप्शन ना हो तो हम कह सकते हैं, इसका जवाब दे सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो तुम जानते भी हो ये बड़ा आसान सा सवाल है, समझ रहे हो ना। कई बार क्योंकि जब हमारे पास काउंटिंग फिगर मतलब कंप्लीट ना हो ना कि अस्सी है या फिर सत्तर है, तो कहना बड़ा इंपॉसिबल हो जाता है। तो बच्चा बड़ी ही एक उसकी बात है, आप चाहें तो बड़े प्यारे रूप में इसको कर सकते हैं। और हाँ, पेपर में जाने से पहले आपको दो तीन बातों का ध्यान रखना होगा। वो क्या बातें हैं मैं बताने के लिए आपको रात आ रहा हूं। किस टाइम पर? नौ बजे। आप सुन लो दोस्त, नौ बजे आपको आ रहा हूं बताने के लिए, जब आप मुझसे जानेंगे कि आपको भर्ती होने के लिए सेफ स्कोर कितना रहना चाहिए। अगर आप वास्तविकता ही सेलेक्ट होना चाहते हैं तो आपको सेफ स्कोर कितना रखना चाहिए, ये मैं बताने के लिए आ रहा हूं आपको आज रात नौ बजे। कितने बजे? आज रात नौ बजे। और दूसरी बात यह भी मैं आपको बता दूं बच्चों, कि आप चाहते हो कि नौ बजे मुझसे मुलाकात करनी है तो नौ बजे मेरी क्लास में आ जाना, नौ बजे मेरी क्लास में आ जाना। और दूसरी बात बता दूं, पेपर देने के लिए जा रहे हो, पूरा इतिहास मेरे ऊपर छोड़ दो, कल ही याद करा दूंगा कैसे करना होगा मैं बताऊंगा। पूरी पॉलिटी के कौन कौन से अनुच्छेद याद कर रहे हैं वो भी मैं आपको बताऊंगा। संविधान संशोधन कौन कौन से कहते हैं, नंबर बता दूं भाई, नंबर क्या है वो व्हाट्सएप नंबर लिख लो भैया, वो व्हाट्सएप नंबर लिख लो। एक मिनट जरा मैं देख लेता हूं व्हाट्सएप नंबर क्या है, जरा रुक जाइएगा भाई। कट ऑफ क्या रहेगी वो मैं बता दूंगा आपको, एक मिनट वेट करो बच्चों। मेरे भाई, एक मिनट रुको जरा, बस एक मिनट रुको, मैं आपको नंबर देता हूं जरा।
बच्चों एक सेकंड रुको, बस मैं नंबर मंगवा के अभी आपको देता हूँ, जिससे बेनिफिट ये होगा कि आप मुझे अपना पीडीएफ भेज सकते हैं, कॉलेज से निकलते ही तुरंत अपने क्वेश्चन बता सकते हैं। एक मिनट वेट करना जरा बस। हेलो, मेरी क्लास में आ जाओ अंदर जरा एक मिनट। बच्चों होगा क्या, मैं आपको क्यों रोके रखा हूं अब तक, जरा ध्यान रखिएगा। मैंने आपको क्यों रोके रखा है वो बात आप ध्यान दीजिएगा। जैसे ही आप होगा क्या बच्चों, अपने एग्जाम हॉल से बाहर निकल कर आएंगे और एग्जाम हॉल से बाहर निकलते ही आप क्या करेंगे, सबसे पहला काम, अब हो सके तो मुझे कॉल करेंगे, कॉल भी नहीं करेंगे क्योंकि सभी बच्चे अगर कॉल करेंगे तो शायद हो सकता है मुझसे बातचीत ना हो पाए। आप क्या करेंगे, मैं आपको अभी एक व्हाट्सएप नंबर दे रहा हूं, मैं आपको अभी एक व्हाट्सएप नंबर दे रहा हूं, उस नंबर पर आप मुझे क्वेश्चन भी भेज सकते हैं।
नहीं, क्वेश्चन भेजने नहीं है।
ओके ओके, कोई बात नहीं यार। पहले एक बात तो बताओ, मुझे बड़ी ये दुख होता तुम्हारा नाम देख के, भटकती आत्मा, रावण का फूफा। यार एक बात तो बताओ, तुम्हारे मम्मी पापा ने क्या इतने ही बदतमीज नाम रखे थे तुम्हारे?
पापा का मगरमच्छ एक बच्चे का नाम।
बताओ यार, एक का नाम बताओ, अभी देखो एक लड़के का नाम है भटकती आत्मा। यार ऐसे नाम तो मुझे नहीं रखे होंगे आपके मम्मी पापा ने, जो मुझे लगता है। यार वो प्यारा नाम रखो जो आपके पापा ने रखा है। काहे की बात करते हो यार। ये नंबर नोट कर लो भाई आपके, जो आप कल से डिमांड कर रहे हो गुरुजी नंबर नहीं दिए हो, कह के चले गए हो, तो भाई आप लिख लीजिएगा। ये आपका व्हाट्सएप नंबर है, कॉल करने की कोशिश ना करें भाई साहब, सभी बच्चे कॉल करेंगे तो दिक्कत हो जाएगी। आप इस नंबर को नोट कर लीजिएगा, ठीक है भाई।
अभी वाले भी
जो आपका प्यारा नाम है, अपने पापा ने मम्मी ने अपने ने रखा है, वो नाम रखो यार। नंबर दे दिया आपके सामने रखा है। मैम आइएगा जरा, आपकी बड़ी डिमांड चल रही है।
हाँ जी सर, अभी दो
वर्षा मैम आ चुकी हैं बच्चों, आपकी प्यारी वर्षा मैम साइंस बड़ी झक्कास पढ़ाती हैं, आप तो जानते ही हैं। मैं स्वागत करता हूं, जल्दी से एक बार लाइक करो तब उन्हें बुलाऊंगा बच्चों।
मैम आ चुकी है सर।
अच्छा आ गई हैं, लो भैया आ गई हैं वो, बिना लाइक करे आगे देख रहे हो आप।
<laughs>
चलो
हाँ जी, और एक और चीज़ अभी देखो आप लोग को मैंने ये भी बता दिया कि एग्जाम में क्या क्या लेके जाना है, क्या क्या चीज़ें मतलब अवॉइड करनी है, ये सब डिस्कशन हो चुका है, ठीक है। और सर ने भी बहुत अच्छे से यार सारे टॉपिक्स आप लोगों को करा दिए। भी मैं बैठ के ना सर के क्वेश्चन ही देख रही थी, साइंस का एक आधा क्वेश्चन जो मुझसे छूट गया था सर वो भी करा चुके हैं। तो भाई बिल्कुल बहुत ज़बरदस्त तरीके से आप लोग की तैयारी हुई है, ठीक है। अब आप लोगों का इम्तिहान है, आप लोगों को जो भी यहाँ पर पढ़ाया गया आपको बस वो वहां पर मतलब अच्छे से एग्जीक्यूट करके आना है। और हाँ, हमें ज़रूर आपको फ़ोन करके, मैसेज करके, व्हाट्सएप करके क्वेश्चन सारे बताने हैं, ताकि आप लोगों के जो फ्रेंड्स हैं उनकी भी हेल्प हो सके। और क्या-क्या चीज़ें फॉलो करनी है, क्या नहीं फॉलो करनी है, सब मैंने बता दिया है कि क्या लेकर जाना है, क्या नहीं लेकर जाना है, वो सब चीज़ें फॉलो करेंगे। और 3 एनालिसिस होंगे, एक सुबह 10:30 बजे, फिर 2 बजे और फिर आपका 5:30 बजे, ठीक है। एक दिन में ये तीन एनालिसिस होगी क्योंकि आपका एग्जाम तीन शिफ्ट में हो रहा है साढ़े पांच बजे, तो ये तीनों के तीनों एनालिसिस में आप जरूर जुड़ेंगे, आपको काफी ज्यादा मदद मिलेगी क्योंकि अगला जो एग्जाम है वो दो तीन दिन के बाद है, तो भाई आप रिवाइज कर सकते हैं अच्छे से, ठीक है। और जैसे आप अभी तक बने हुए थे, आगे भी आप लोग के क्लासेस तो चलते रहेंगे, आप बने रहेंगे, ठीक है। आपके पवन सर, मैं हूँ और पूरी टीम आप लोग के साथ हमेशा बनी रहेगी। जी सर, आप ही बात कीजिए लास्ट में बच्चों से।
बच्चों भूल मत जाना, आपके लिए पूरी मेहनत की है मैम। जिस दिन से मुझे पता लगा ना आईसीआर की डेट आ गई, आप मेरी हालत देख सकते हैं, मैं सात मैराथन ले चुका हूं, सात।
जी सर, बिल्कुल बिल्कुल सर, बिल्कुल बिल्कुल सर।
और मैंने एक बात और बोल दी बच्चों से कि आप में से कुछ बच्चे ऐसे हैं जो 28 तारीख को 10 साढ़े दस बजे बाहर निकलेंगे, 2 बजे बाहर निकलेंगे, साढ़े पांच बजे बाहर निकलेंगे, वो अपने दूसरे भाइयों का फायदा करेंगे। और अगर मुझे एक बार ये पता चल गया कि इस तरीके के क्वेश्चन आ रहे हैं, तो बच्चों आपके लिए एक तारीख रात को, यानी कि एक मार्च को, भाई मेरे एक मार्च को रात नौ बजे से लेकर और भाई मेरे आपकी बारह बजे तक फिर मैराथन। एक बार अगर ये पता लग जाए कि पेपर आपका कैसा आ रहा है, उसी हिसाब से आपको फिर मैराथन आपके लिए, ताकि आपका कोई क्वेश्चन रह ना जाए। अब आपको क्लास अच्छी लगी हो मेरे दोस्तों, अगर एक बार आपका सिलेक्शन हो होना, देखिए आपने मेहनत की है, भगवान श्री राम कहते हैं कि कर्म करिए फल की इच्छा मत करो। अगर आपने अपना कर्म सही करा है तो आपको फल पक्का गारंटी की बात है, मिलने ही मिलना वाला, कोई नहीं रोका। क्यों मैम, क्या कहना चाहेंगे?
जी सर, बिल्कुल सही बात है सर। और वही है, अब आपने कर्म कर लिया है, मेहनत कर ली है, अब मतलब आप लोगों का वो एग्जीक्यूशन है सर परसों इनका, ठीक है।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल
तो कल के दिन कैसे रिलैक्स करना, और कल के दिन भी सर रिवीजन आप लोग लेकर आ रहे हैं इनके लिए, तो भाई हाँ जी बिल्कुल, तो भाई कल आप दिन में थोड़ा रेस्ट कर लेंगे, फिर शाम को रिवीजन कर लेंगे, तो सब कुछ आपके लिए बहुत अच्छे से तसल्ली से तैयार किया जा रहा है, ठीक है।
बिल्कुल बिल्कुल, छह घंटे की कल भी मैराथन है।
अब आप लोगों पे डिपेंड करता है कि भाई आप लोग हमारे विश्वास पर कितने खरे उतरते हो।
जी जी मैम, कल इनके लिए देखो हम लोगों ने कल संडे का दिन मिलता है, और बच्चों पिछले संडे से पिछले संडे से हालत ऐसी हुई रखी कि कुछ कह नहीं सकते। लेकिन आपके लिए भाई हालत खराब होने के बावजूद भी मैं आपको बता दूं, जरा थोड़ा टाइम टेबल भी सुन लीजिएगा।
जी सर।
अब हुआ क्या है, रात को आज नौ बजे मैं आपको लेके आ रहा हूं सेफ स्कोर आपका कितना रहना चाहिए, ये भी तो आपको पता हो जब हम पेपर देने जा रहे हैं कि हमें कितने क्वेश्चन अटेम्प्ट करने हैं या नहीं करने हैं, वो भी आपको सारी बात बताऊंगा।
जी
तीसरी बात क्या है, आपको कल दो बजे, कल दो बजे बीस मिनट में पूरी हिस्ट्री याद, बीस मिनट में। अब तुम कहोगे गुरुजी जिसको पढ़ाते हैं लोग बाग दो साल में तुम बीस मिनट में याद करा दोगे, गारंटी की बात है, इतिहास में जितनी भी डेट है आपको बीस मिनट में सारी याद करा दूंगा। इसके बाद में मेरे दोस्तों तीन बज के पंद्रह मिनट पे, तीन बज के पंद्रह मिनट पे पॉलिटी के जितने भी आपके आर्टिकल हैं वो सारे के सारे आर्टिकल याद। अब आप ध्यान रखिएगा भाई साहब, हम लोग आपके भाई जैसे हैं, आ, कोई यहाँ पर इतने बड़े नहीं है कि आपको आशीर्वाद दें, हमारा प्यार हमेशा आपके साथ है, ठीक है सर। यह भर्ती हर साल आती है क्या भाई? सरस्वती शिक्षा जी, ये तो मैं नहीं कह सकता, ये तो आयोग के ऊपर डिपेंड होता है कि हर वर्ष निकाले या नहीं निकाले। अब बच्चों नमस्कार।
नमस्कार।
जी बच्चे, अब हम अपनी क्लास का समापन यहीं करते हैं। आपसे मिलूंगा रात को 9 बजे, तो ध्यान रखिएगा। आशुतोष सर आ चुके हैं, ये एक बार आएंगे यहाँ पर, आपसे कुछ कहना चाहेंगे।
मैं तो ये कहना चाहूंगा कि अब ये क्लास खत्म होगी और तुरंत रूस यूक्रेन विवाद के ऊपर मैं आपको कुछ पंद्रह मिनट में इंपॉर्टेंट बताऊंगा, वो तो देख लीजिएगा। साथ ही साथ शाम सात बजे दस महीने की करंट अफेयर सबसे ज्यादा जरूरी है सर। धन्यवाद।
बच्चों यार एक बार मैं भी कह दूं, इन्होंने तो कही कह दी यार, ये अपने बड़े भाई हैं और हम इनसे बहुत कुछ चीज़ सीखने के लिए मिलते हैं। तो आज शाम 7 बजे आप कहाँ पहुंच रहे हैं? एसएससी अड्डा पर। कोई लड्डू वड्डू नहीं बच रहे हैं? कभी आप सोचे कि लड्डू मिठाई खाने के लिए जा रहे हैं, आपको कितने जाना है तो आप जाएंगे एसएससी अड्डा पे। करना क्या है, वहां चैनल सब्सक्राइब कर लो जिसने ना किया हो, ताकि आपको सभी नोटिफिकेशन मिलते रहें। ठीक है बच्चों, तो पहुंचेगा आप, फिर आपको तो पता ही है करना क्या है शाम को करंट अफेयर्स में आज। ठीक है सर, थैंक यू. ठीक है बच्चों, थैंक यू.